हेलो मेरे भाइयों का क्या हाल है? ये वीडियो मेरे को बनानी नहीं थी, ये मेरा कोई वीडियो बनाने का टाइम भी नहीं है। मेरे को पता नहीं क्या हुआ एकदम से कि मेरे को ड्राइव किया एक चीज़ ने पर्टिकुलरली, वो था एस ट्वेंटी फोर। आपने टाइटल देख लिया होगा, मैं इसका फ्लैंकर लेके आया हूँ ब्रांड न्यू। पर जो भी कोई परफ्यूम आता है मेरे पास, कोई भी ब्रांड न्यू मैं रिसीव करता हूँ, मैं बहुत कंटेंट रहता हूँ इन चीज़ों को लेकर कि मेरे पास चलो इस बार एक जेपीजी का नया फ्लैंकर आ रहा है, ठीक है, मैं समझता हूँ अच्छा है, प्राइसी है, क्वालिटी अच्छी है, फ्रेगरेंस बहुत हाइप्ड है, सर्ज ऑफ आता है, ठीक है, सब कुछ मैं कंटेंट हूँ इन चीज़ों को लेकर, मैं ऐसे बावला नहीं हो जाता। मुझे पसंद है, मैं इन्हीं में रहता हूँ सारे दिन, पर इस वाले के लिए मैं खुद को रोक नहीं पाया और तुरंत के तुरंत मैं वीडियो बैठ कर बना रहा हूँ। और मैं चाहता हूँ ये एक्सपीरियंस मैं आपके साथ भी शेयर करूँ। मैंने अभी तक इसका पैकेट नहीं खोला है, मैं आपके साथ वो एक्सपीरियंस शेयर करना आया हूँ फटाफट से, इसलिए मैंने अपना कैमरा ऑन किया, मैं कहा चलो शुरू करते हैं। तो हमारे पास आज एस ट्वेंटी फोर का HERBS AND VIVES है। ये ब्रांड न्यू रिलीज है, इनका अभी तक इंडिया में ऑफिशियली लॉन्च नहीं हुआ, आपको यूजुअली मिलेगा भी नहीं, अगर मिलेगा काफ़ी प्राइस ही मिलेगा। मेरे को वेबसाइट पर दस हज़ार प्लस का मिल रहा था, मैंने डायरेक्टली इसको बाहर से मंगा लिया और एक नहीं दो बॉक्सेस मंगाए हैं, क्योंकि मुझे पता है मेरा क्या सीन है, मेरे आसपास वाले बंदों का क्या सीन है, उन सबको ये चाहिए। जो मैं उठाता हूँ उन सबको चाहिए और सबको एक छोटे छोटे डिकैंट पाँच दस एम एल सबको चाहिए होते हैं। तो मैं अपना भी ध्यान रखता हूँ, मेरे भाइयों का भी रखता हूँ, तो इसलिए मैं दो बॉक्सेस लाया और अभी तक एक भी नहीं खोला। मैं इतना एक्साइटेड उसको ट्राई करने के लिए, पहली बार आप सबके आगे मैं ट्राई करूंगा और देखेंगे क्या सीन। तो जो बंदा ऐसे परफ्यूम्स परचेज करता है एक्सपीरियंस भी वही लेता है, पर मैं चाहता हूँ आप बिना पैसा खर्चा किए आप भी एक्सपीरियंस लो। तो मेरे साथ आप भी इस परफ्यूम को अनबॉक्स करते हुए देखो। बहुत सिंपल सा बॉक्स है, बिल्कुल पेपर का बॉक्स है, कार्डबोर्ड भी नहीं है, लिटरली पेपर ही है। और आइडिया ले रहा हूँ कि कैसा हो सकता है। इसके नोट ब्रेकडाउन वगैरह के बारे में बात करेंगे। बॉटल बिल्कुल सेम है, अगर आप देखो अभी यहीं से हम जज करना शुरू कर दें, बॉटल्स बिल्कुल सेम है, ये टॉप कैप वगैरह सब सेम है। और ओहो हो, ब्यूटीफुल कलर, क्या कलर है, अमेजिंग। अगर मेरे पास ई डी टी है इसका, ई डी पी मुझे ऐसा खास नहीं लगा, मैं ले लेता, बस मैं रुक गया। ये ई डी टी है, मुझे बहुत पसंद है, खुशबू इसकी बहुत होलसम है, बहुत प्यारी है, वेरी फ्रेश, हल्की फ्लोरल ग्रीन, हल्का सा वुडी बेस, बहुत डिफरेंट खुशबू, इसका कोई क्लोन भी नहीं आता, बहुत स्पेशल लगता है मेरे को एस ट्वेंटी फोर। और अगर बात करूँ HERMES के हाउस की तरफ से, मुझे सबसे बेस्ट नंबर वन पर क्या लगता है, मेरे को यही लगता है। नहीं तो फिर तेरी दी HERMES का ओ इंटेंस वेटिवर, प्योर परफ्यूम, मुझे यही तीन सबसे सॉर्टेड और बढ़िया लगते हैं। इस बार इसका फ्लैंकर आया है, ई डी पी मुझे ऐसा सच पसंद नहीं आया था, तो अब देखते हैं HERBS AND VIVES कैसा है। नाम काफ़ी डिफरेंट है, इसका जो नोट ब्रेकडाउन है वो भी काफ़ी डिफरेंट है। एक बार पहले स्प्रे लगाते हैं, उसके बाद में नोट ब्रेकडाउन की बात करते हैं, क्या हमारी एक्सपेक्टेशन रही होंगी और क्या हमारे को रिजल्ट मिला उसकी बात करते हैं। तो स्किन पर लगाएंगे पहला, फिर कपड़ों पर एक प्रॉपर वियरिंग देंगे। स्प्रेयर वेरी पावरफुल, रसासी हवस जैसा स्प्रेयर है, बल्कि और वाइड है।
ओह, क्या बात है भाई, एक वेयरिंग देता हूँ। और मैं बताता हूँ S twenty four E D T की जैसे मैं वेयरिंग देता हूँ, इसको ई डी पी समझ के मैं कितनी बड़ी वेयरिंग दूंगा इसको। पाँच से छः स्प्रे, पावरफुल स्प्रेयर है और इस तरह का जूस कलर है। हो, काफ़ी डिफरेंट भाई, काफ़ी डिफरेंट। अब इसका एक बार ना नोट ब्रेकडाउन ओपन कर लेते हैं। जो नोट ब्रेकडाउन है उसमें लिटरली तीन चीज़ें हैं, तीन ही चीज़ें, और वो तीन चीज़ें भी बहुत एक्यूरेट नहीं है। सिर्फ एक चीज़ एक्यूरेट है जो इसकी मिड में पियर आ रहा है। जो बेस में साइकूल है वो पहली बार नोट यूज हुआ है किसी भी परफ्यूम के अंदर। दिखने में तो कुछ मिंट लीफ जैसा लग रहा है, पर ये अभी तक किसी परफ्यूम में यूज नहीं हुआ जब मैंने इस चीज़ को देखा। बाकी ये अम्ब्रेला टर्म है, इसमें मिंट जैसी फ्रेग्रेंस भी नहीं बताते, कुछ ऐसी बिटरनेस भी नहीं बताते, बट एक अम्ब्रेला टर्म की तरह यूज हुआ है। और जो टॉप में हर्बल नोट है, ये भी एक अम्ब्रेला टर्म है। किसी एक पर्टिकुलर नोट की तरफ ये ऐसे ही नहीं इशारा करता कि इसमें पत्ते का है, इसमें फूल का है, इसमें पेड़ का है, इस तरह से नहीं। हर्बल नोट एक प्रॉपर अम्ब्रेला टर्म, बीच में पेयर है। अगर आपको पेयर याद हो, पेयर पे बेस्ड एक बेस्ट परफ्यूम हमारे पास जो होता है वो अपना अल्ट्रा मेल होता है, नाइन पी एम होता है, वो वाला डी एन ए होता है। तो हमारे एक फ्रेश एंड ग्रीन परफ्यूम के अंदर अगर अल्ट्रा मेल वाला एक टच डाला जा रहा है तो क्या वो मास प्लीजिंग बन रहा है? इसमें कुछ मेटेलिक नोट्स भी आते थे जिसकी वजह से थोड़े से लोगों को ऑफ पुटिंग लगता था। मुझे बहुत सिंपल और बहुत क्लासी और एलिगेंट लगता है ये, और मैं इसको अब से दो साल से यूज कर रहा हूँ। मेरा नंबर वन है ये HERMES की तरफ से। पर अब जब ये आ गया है, क्या मेरा कुछ वर्डिक्ट चेंज होता है? क्या वो आज भी नंबर वन है, ये नंबर वन हो जाएगा? ये वीडियो बहुत लंबी नहीं होने वाली क्योंकि मेरा इनिशियल इंप्रेशन है और जो भी इनिशियली मेरे को लग रहा है इसके बारे में वो है। विद टाइम जो एक्सपीरियंस है वो चेंज होता है, ग्रो होती है फ्रेग्रेंस, समझ आनी ज़्यादा शुरू हो जाती है। हम्म, हर्बल नोट है, हर्बल फील है। इसके अंदर ना थोड़ी वेटिवर जैसी वाइब भी आ रही है। शार्पनेस नहीं है बिल्कुल भी, स्मूथ है, सटल है, बहुत डीप नोट है एक ग्रीन का। मेरे एक फ्रेंड ने भी ये ट्राई किया था कहीं बाहर किसी एयरपोर्ट वगैरह पर, उसने भी मेरे को कहा था एस ट्वेंटी फोर को लेकर उसको बहुत ग्रीन चले जाओ, बहुत डीप चले जाओ, उस तरह का। अब मुझे समझ आ रहा है और मुझे इससे सिमिलैरिटी बहुत ही कम लग रही है। ऐसा लग रहा है बिल्कुल brand new DNA top to base खड़ा करा है, टोटली डिफरेंट। पुराने वाले की लाइटनेस नहीं है, मेटेलिक टोन्स नहीं है, वो फ्लोरल्स नहीं है, वो वुडी अरोमा नहीं है उसका, टोटली अलग है, वेरी ग्रीन। अच्छा लग रहा है। आपने लेमन ग्रास भी स्मेल किया होगा, काफ़ी सारे, ये मैंने कह रहा हूँ ना, ये अम्ब्रेला टर्म जो हर्बल नोट्स यूज़ करा है, काफ़ी सारी चीज़ें आ रही हैं। और मैं नहीं कहूँगा इस फ्रेग्रेंस को फीमेल्स भी लगा सकती हैं, क्योंकि इसमें एक थोड़ा सा उस हर्बल नोट्स के अंदर ना थोड़ी एक स्ट्रेंथ है, कुछ है ऐसा जो थोड़ा सा पावरफुल लग रहा है। मैं कह रहा हूँ वेटिवर की जो फील दे रहा है, तो ये प्रॉपरली मैनली फ्रेग्रेंस लगी मुझे। बाकी अभी 10 से 15 मिनट वेट करता हूँ, उसके बाद में एक फाइनल वर्डिक्ट देता हूँ इनिशियली मुझे कैसा लगा। तो थोड़ा टाइम हो गया इसको थोड़ा सा ड्राई डाउन दिए हुए। ओपनिंग इसकी नो डाउट काफ़ी डिफरेंट है, जैसा ये एक्चुअली फ्रेग्रेंस है, ओपनिंग थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग लग सकती है, पर जो मेन इसका दिल है, जो हार्ट नोट है इसका, बहुत बेहतरीन। अब मैं बताता हूँ मुझे क्या क्या चीज़ इसमें ट्रैक हो रही है। इसमें घास की खुशबू है, ग्रास की, इसमें लेमन ग्रास जैसी भी फील है, थोड़ी सिट्रसी वाइब भी हल्की आती है। लेमन ग्रास बहुत फ्रेश होता है, आपने मे बी स्मेल किया हो, जो अरोमा डिफ्यूज़र, ऑयल डिफ्यूज़र वाले होते हैं ना, उसमें आपने मे बी स्मेल किया हो। इसमें एक बहुत कच्चे से स्टेम की भी खुशबू है। मैंने इसकी बारे में भी हमेशा ऐसे ही समझा है, जो EDT है, जैसे कच्ची सी स्टेम को आप छील दो, कच्चा सा बार के आप छील दो और अंदर से पेड़ हरा हरा सा निकलता है, वैसा। और समर के एस्पेक्ट में बात करूँ इसको, बहुत एक नंबर का गजब लगेगा लिटरली। जैसा ये डीएनए लीनिएज इनका चलता है पूरा, ग्रीन जो होता है ये उसको प्रॉपरली मेंटेन करता है। इसके अंदर जो नया इंट्रोडक्शन था पियर के नोट का, वो ओवर पावरिंग नहीं है, वो स्क्रीमिंग नहीं है जैसा अपना 9 पीएम में आता था। इसके अंदर वो काफ़ी सटल है, सटल यूज है उस पियर के नोट का। ओवरऑल जैसा इसका खानदान चलता आ रहा है, green, fresh, minimal, very light sweet, बिल्कुल वही है। हल्की सी वेटिवर की भी फील आती है, एक फ्रेश वेटिवर, जैसे आपने गेरला वेटिवर में भी स्मेल किया हो, रूह खस अतर, तो समझते हो ना वो वाली चीज़ जो खस वाला अतर होता है, उसका बिल्कुल एक अंश, उसका हल्का सा एक अंश, वो जो कूलिंग इफेक्ट देते हैं, जिसके अंदर साइकूल है, उसको मुझे ऐसा लगता है कि वो वाली जो फील है ना, वो ठंडी ठंडी वाली फील, वो साइकूल के नोट से आ रही है। जो टॉप में हर्बल है, पूरा का पूरा समझ आ रहा है, बहुत सारी ग्रीन चीज़ें हैं इसमें। पियर का नोट बहुत सटल है, बहुत लाइट है, माइल्ड है, अच्छी चीज़ है। ये डिस्टर्ब नहीं कर रहा उसके ग्रीन और फ्रेश एलिमेंट्स को। बेस में आके वो साइकुल है, उसमें थोड़ी मिंटी फ्रेग्रेंस भी है और थोड़ी सी मैंने कहा एक फ्रेश वेटिवर वाली भी फ्रेग्रेंस है। ऑल इन ऑल मैं इसको कितने मार्क्स दूंगा? नो डाउट 9 से तो ऊपर ही दूंगा, 9.5 आउट ऑफ 10। ये मेरी नज़र में बिल्कुल अभी आया ही आया है, जैसे ग्रो करेगा तो और सुंदर होता जाएगा। बहुत प्यारा खुशबू है, ऐसा भी लगता है कि आप किसी महंगे से स्पा में चले गए हो, वहाँ पर ऑयल डिफ्यूजर्स लगे रहते हैं अरोमा थेरेपी के लिए, उसकी वाइब भी आती है हल्की हल्की। एक बहुत लग्जरी से आप किसी रिजॉर्ट में रुके हो, फॉरेस्ट के बीच में है, तो वो वाली वाइब भी आती है कि फॉरेस्ट में अंदर जैसे ऑयल डिफ्यूजर्स होते हैं सिट्रसी से, लेमनी से, बाहर ग्रीन वाइब आती है, फ्रेश एरोमेटिक एकदम खुला हुआ वैसा। कुछ इसमें स्वीटनेस का लोड नहीं है, कुछ हैवीनेस नहीं है, वुडीनेस नहीं है, ऐसे कोई इंसेंसीनेस नहीं है, फालतू की चीज़ें जो मुझे नहीं पसंद वो इसमें नहीं है। मेरे लिए तो बेस्ट डीएनए मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर मैं इसको कंपेयर करूँ, हाँ ये इंपॉर्टेंट है EDT से, तो क्या मेरा वर्डिक्ट रहेगा EDT, क्योंकि आज ही मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे लगता भी रहेगा। ये ऐसे नहीं कि मुझे एक डीएनए फेवरेट लगा, थोड़े दिनों बाद मैंने उसके बारे में बात ही करना बंद कर दी, क्योंकि मैं 2 साल से इसको लगा रहा हूँ, मैं जब से वीडियोस बना रहा हूँ, जो बंदे देख रहे हैं उन सबको पता है मेरे को बहुत पसंद है। This is very present, ये बहुत डोमिनेंट फील हो रहा है उसके आगे। ये काफ़ी खोखला फील हो रहा है इसके आगे। वैसे ही नहीं फील होता अगर इसको अकेले में लगाते हो, पर अगर आप कंपेयर कर रहे हो this is very strong इसकी प्रेजेंस काफ़ी अच्छी है, इसकी जो स्ट्रेंथ है काफ़ी अच्छी है। और मुझे ऐसा लगता है ये ईडीपी है ईडीपी के आगे का एक फ्लैंकर है तो मुझे लगता है कि इसका जो लॉन्जिविटी है वो ज़्यादा निकल कर आना चाहिए। और जो भी इसके अभी तक रिव्यूज़ हैं, सब कह रहे हैं आठ से दस घंटे उनकी स्किन पर दे रहा है। स्किन पर इतना दे रहा है, कपड़े पे तो और ज़्यादा देगा। तो ये था हमारा Hermes H twenty four herbs and vibes के बारे में। Very new launch very beautiful launch very green aromatic mild fragrance है, पर प्रेजेंट है वेरी प्रेजेंट बहुत अच्छा। और मैं तो कहता हूँ मैनली टच भी इसके अंदर है। काफ़ी माइल्ड लग रहा है इसके आगे। वैसे ये मेरा टेन ऑन टेन फ्रेग्रेंस है बट ये आया है, इसके अंदर काफ़ी सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स है। अगर आपको ये डीएनए आज तक पसंद नहीं आया, क्योंकि इसमें मेटेलिक नोट्स भी आते हैं, आप इसकी तरफ़ जा सकते हो, इसको सैंपल कर सकते हो, इसको ट्राई कर सकते हैं। I am really sure अगर आपको ये पसंद नहीं आया, ये पसंद आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। तो I hope भाइयों, मैं थोड़ा क्लियर करने में हेल्प की होगी आपकी इस डीएनए को, इस परफ्यूम को। मुझे नहीं लगता अभी तक बहुत ज़्यादा रिव्यूज़ के बारे में होंगे। तो मुझे एक्चुअली ये लेना था, मुझे पसंद था, मैंने फ़र्स्ट होने के लिए कभी नहीं ये सब चीज़ें की। मैं एक्चुअली इस डीएनए इस लाइन को बहुत लाइक करता हूँ HERMES का मुझे बेस्ट लगता है क्रिएशन तो मैंने इसके बारे में आपको बताना ठीक समझा। अगर किसी को लगता है कि उनको ये कंसिडर करना चाहिए और डीकेंट वगैरह के लिए देख रहे हो, मेरे पास बहुत ज़्यादा डीकेंट नहीं होते, क्योंकि मुश्किल से दस ही डिकेंट होंगे, जिसमें से मोस्टली इंस्टाग्राम यूज़र्स जो हैं, अपने फ्रेंड्स हैं फैमिली के बंदे आसपास के लोकल फ्रेंड्स हैं, सब ले जाते हैं। फिर भी अगर आपको लगता है कि मे बी इन फ्यूचर में शायद और बॉटल्स खरीदूँ, जो मुझे भी लग रहा है कि मैं खरीदूँ इंस्टाग्राम पर आप कनेक्ट कर सकते हो। आज की वीडियो के लिए मेरे भाइयों इतना ही। अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसी रेगुलर वीडियोस बनाता रहूँ, ऐसी अनयूजुअल और वेरी न्यू स्टफ़ पर वीडियो बनाता रहूँ लाइक कर कर आप अपना सपोर्ट दिखा देना और आपसे कुछ नहीं चाहिए। लाइक कर देना सब्सक्राइब कर देना, ऐसे ही मैं बनाता रहूँगा, ऐसे बार बार आता रहूँगा। आज के लिए चलते भाइयों बाय बाय नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। अच्छा नेक्स्ट वीडियो से याद आया, मैं एक्लेयर्स लेकर आया था और मुझे पता नहीं मैं इसका वीडियो पहले डालूँगा या बाद में, मुझे लगता है इसका बाद में डालूँगा। अच्छी खुशबू है, अगर आपको एक कैरमेली फ्रेग्रेंस पसंद है, बहुत अच्छा फ्रेग्रेंस है। और भी मैं बहुत सारी चीज़ें ला चुका हूँ यार। अब हम जो बोनस वाले पार्ट में आ चुके हैं, थोड़ा सा डिस्कशन यहाँ पर बनता है। मैं इंटेंस सिगरेट बॉयज़ लाया था, टू my surprise नहीं, दिल नहीं आया इस पर इसकी जो परफॉर्मेंस है वो ऐसा इंप्रेसिव नहीं है, क्योंकि ये इंटेंस है, ये एक्स्ट्रा दी परफॉर्म है। मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था कि बहुत सॉलिड होगा, नहीं पसंद आया। और एक डीएनए जो मेरे दिल को बहुत छू रहा है आजकल, वो है नीश का मेहर। फेमिनाइन कलेक्शन में आता है, बट बिल्कुल ही फेमिनाइन ऐसा नहीं लगता, बिल्कुल न्यूट्रल लगता है। वाह अमेजिंग। और जो ये अभी थोड़ा सा मौसम चल रहा है बरसात का, बहुत अच्छा डीएनए है, बहुत अच्छा। अब करते हैं वीडियो क्लोज, ऐसे छोटे छोटे क्लिप्स भी डालता रहूँगा। लाइक करके जाना, अब यहाँ तक आ गए तो लाइक कर देना। चलो भाइयों, बाय बाय।